अस्सलाम वालेकुम। हाय दोस्तों, आप सब कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ आप सभी ठीक होंगे। दोस्तों, आज मैं बनाऊंगी टमाटो की चटनी। चटनी बनाने के लिए गैस चालू कर दी, कढ़ाई में मैं तेल डाल दी हूँ। तेल दोस्तों गर्म हो गया है। अब इसमें मैं आठ से नौ हरी मिर्च ले ली हूँ। इसे मैं अच्छे से नमक में डुबा ली हूँ। इसको हम फ्राई कर लेंगे। मिर्ची को मैं बीच में से चीरे लगा ली हूँ ताकि ये छटक के ऊपर ना आए। और मिर्ची को मैं अच्छे से फ्राई कर लेती हूँ। ये बहुत जल्दी दोस्तों फ्राई हो जाता है। इस तरह ज़रूर मिर्ची फ्राई करके खाइएगा, बहुत अच्छा लगता है ये रेसिपी के साथ में। मिर्ची को मैं निकाल ली हूँ। उसी तेल में मैं पांच मिर्ची और डाल देती हूँ। इसे भी मैं बीच में से चीरा लगा ली हूँ। डंठल को मैं तोड़ दी हूँ। जब हरी मिर्च हल्का पक जाए तो इसमें मैं आधा किलो प्याज डाल देती हूँ। प्याज ये आधा किलो से थोड़ा कम है। इसको मैं अच्छे से चला देती हूँ और प्याज को अच्छे से हम लाल कर लेंगे। प्याज अच्छे से लाल हो गया है, आप देख सकते हैं। अब इसमें मैं बारीक कटा हुआ आधा किलो टमाटर डाल देती हूँ। प्याज टमाटर से थोड़ा कम रहना चाहिए और प्याज से थोड़ा टमाटर ज़्यादा रहना चाहिए। इसको मैं ढक देती हूँ ताकि टमाटर जल्दी पक जाए। अब आपको मैं ढक्कन खोल के दिखा देती हूँ। टमाटर बहुत नरम हो गया है, आप देख सकते हैं सॉफ्ट हो गया है, गलना स्टार्ट हो गया है। ये थोड़ा थोड़ा भी नहीं गला है। इसको हम करछुल से इस तरह कर देंगे ताकि यार टमाटर बारीक हो जाए। अब दोस्तों इसमें मैं डालूंगी मसाला, स्वाद अनुसार नमक, एक चम्मच गरम मसाला, एक चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर। इस तरह ज़रूर tomato chutney बना के खाइएगा, बहुत अच्छा लगता है। आप इसे आठ से दस दिन तक डिब्बे में रख के आराम से खा सकते हैं, ये ख़राब नहीं होएगा। जितना अच्छा इसे हम भुनेंगे उतना ये ज़्यादा दिन चलेगा। आप इसे सफ़र में भी ले जाके खा सकते हैं, बहुत अच्छा लगता है। इसको मैं और ढक देती हूँ ताकि मसाला भी अच्छे से पक जाए। दोस्तों मैं चटनी को अच्छे से पका ली हूँ। दो मिनट इसको मैं ढक दी थी ढक्कन लगा के। ये अच्छे से पक गया है, आप देख सकते हैं तेल साइड से छोड़ दिया है। इस तरह ज़रूर एक बार tomato chutney बना के खाइएगा, बहुत अच्छा लगता है। यहाँ भी मैं दोस्तों खाने के लिए निकाल ली हूँ। कटोरी में tomato chutney ले ली हूँ, फ्राई किया हुआ हरी मिर्च ले ली हूँ, रोटी ले ली हूँ। ये गेहूँ की रोटी है दोस्तों, ये बहुत अच्छा लगता है रोटी चावल के साथ के दाल के साथ खाइए, बहुत अच्छा लगता है। लीजिए दोस्तों आप सभी भी खाइए, एक बार ज़रूर बना के खाइएगा, बहुत अच्छा लगता है। दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर कर दिएगा और जो भी मेरे चैनल पे नए हैं मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा। मिलती हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।